तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले क्वेश्चन को देखो कि इसमें क्या कहा जा रहा है। ये भी एक अच्छा सा क्वेश्चन है, तो चलो इसको हम लोग ट्राई करते हैं यहाँ पे। तो देखो ये कहता है कि F V and F R the focal length of convex lens and capital F V and capital R focal length of concave lens. तो violet और रेड कलर का, तो हम इनमें रिलेशन निकालना है। तो देखो अब ये जो क्वेश्चन है थोड़ा सा आ, जो है आ, मैं डिस्कस इसको करता हूँ। तो सबसे पहले मैं convex lens बना लेता हूँ। तो ये देखो ये अपना convex lens है एक अच्छा सा। देखो वीडियो यार ये वे जो है मेरी पहली वीडियो है इस टाइप की, तो थोड़ा सा मैं सेटअप में चेंज किया हूँ, एक्सपेरिमेंट किया हूँ। तो ऑडियो प्रॉब्लम होगा, विजिबिलिटी नहीं होगा, मेरा चेहरा तो जैसा है वैसा तो रहेगा ही, लेकिन अगर तुम्हें तुम्हें कोई प्रॉब्लम है विजिबिलिटी में, देखने में, तो ज़रूर बात करना, मैं ज़रूर थोड़ा बहुत तुम्हारे लिए सुधार करूँगा प्यारे बच्चों। तो सबसे पहले ये एक अपने पास convex lens है, याद रखना इसका जो focal length होता है वो पॉजिटिव होता है। तो अगर एक convex lens है, यहाँ से अगर मैं वाइट लाइट डालता हूँ, मोनोक्रोमेटिक डालता हूँ तो ऐसे जाएगा, ठीक ना। और अगर मैं यहाँ से वाइट लाइट डालूंगा तो जो वाइट लाइट है वो तो सेवन पार्ट में स्प्लिट होगी। अगर यहाँ से वाइट लाइट डाले तो रेड वाली ऐसे जाएगी, violet वाली ऐसे जाएगी, सबसे कम डेविएट होगी। ये क्या है, वाइट है, और ये क्या है, सिंगल कलर ग्रीन है, चलो ठीक ना। तो ये ग्रीन वाली ऐसे जाएगी, तो this is the focal length of green, ठीक है। तो यहाँ से तुम देख रहे हो, एक बात तो मुझे आइडिया यहाँ से लगी जा रहा है कि जो रेड कलर है वो सबसे कम डिविएट होती है। This is the actual path, इसको चले जाना चाहिए था ऐसे, पर सबसे कम जो डेविएशन रेड का होता है, this is the red, this is the violet, और this angle is angle of deviation of violet. तो angle of deviation of violet is greater than angle of deviation of red, ठीक है ना। तो ये जो रेड है यहाँ पर कट की है, तो इसकी जो focal length है, this is the focal length of red and this will be the focal length of, this is the focal length of violet, ठीक है। तो जो यहाँ पर आप देख रहे हो तो violet का जो focal length आ रहा है, focal length of the red is greater than focal length of violet for ये वाली कौन सी लेंस है, convex lens. तो focal length of the red greater है, मतलब ए ऑप्शन सही नहीं है, और यहाँ से सी ऑप्शन सही नहीं है, या तो बी सही है या तो डी सही है। तो चलो कैपिटल वी को अब हम मैं लेंस बदलता हूँ, ध्यान रखना जैसे ही लेंस बदलोगे, यहाँ पर focal length पॉजिटिव था, अब ये जो अपनी अच्छी वाली लेंस है ये concave lens है, तो concave lens की जो focal length होती है वो निगेटिव होती है। यहाँ पे focal length का क्या चक्कर है भाई, focal length निगेटिव होता है, यहाँ पर जो focal length था वो पॉजिटिव होता है। तो अगर यहाँ से मैं कोई लाइट डालूंगा जो कि मोनोक्रोमेटिक नहीं होगी, अलग अलग कलर की होगी, तो ये अलग अलग डेविएशन होगा इसका। सबसे कम deviation, this is the actual path, सबसे कम डेविएशन होता है रेड का, और सबसे ज़्यादा जो डेविएट होगी वो violet colour की होगी और ये रेड होगी, ठीक है। तो वायलेट जो है अगर मैं पीछे बढ़ाऊंगा, एक्सटेंड करूंगा प्यारे बच्चों, तो जो वायलेट है वो इधर कहीं कट करेगी और जो रेड है वो अपीयर होगी इधर से आते हैं, दिस इज द रेड। तो जो this is the focal length of capital, this is the focal length of the red, actually capital V से डिनोट, और this will the focal length of violet, ठीक है ना। लेकिन याद रखना अगर मान लो यहाँ फोकल लेंथ ऑफ कैपिटल से लिख लो, focal length of the red is minus twenty है, तो focal length of the violet मान लो माइनस टेन है, लेट तुम्हें समझाने के लिए कर रहा हूँ यार, अपने लिए नहीं कर रहा हूँ। तो अगर तुम देखोगे यहाँ से, मैं यहाँ से तुम देखोगे, आ, अगर तुम वैल्यू में कंपेयर करोगे तो रेड की focal length of the red mod magnitude में is still greater than focal length of violet magnitude में, लेकिन अगर नंबर में कैलकुलेट करोगे माइनस साइन के साथ ये, तो focal length of red is less than focal length of the violet. तो अगर मैग्नीट्यूड कंसीडर करोगे तो रेड का अधिक आएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अदरवाइज यहाँ से अपना बी ऑप्शन सही है, इसको कंसीडर करोगे निगेटिव साइन के साथ तो अपना बी ऑप्शन मैच आएगा, ठीक है। तो आई होप कि मैं अच्छे से समझा दिया हूँ और, और आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है तो ज़रूर मेरे से शेयर करो, मैं कोशिश करूँगा प्यारे बच्चों सॉल्व करने को। Thank you, bye bye, take care.